तो यहां पर रुपना है और उनका बापा अंकल अर्षार महादेव और उनकी मम्मे खाना पका रही है ठेक हर हर महादेव अंटी हर हर महादेव मैं हूँ आपका बाई गोपु व्लग और हम जा रहे हैं साइकल से अबर नास बाबा के दर्शन करने के लिए वो भी गुजरात के मैसागर जिल्ले से और आज हमको गड़ से निकले हुए चार दिन हो गए है और अभी हम पोच गए है यह जा रहा है उदैपू हाई जा रहा है और इस तरफ है सामराजी सीटी तो अभी हम जा रहा है सामराजी मंदिर के दर्शन करने के लिए बाके हमारी साइकल की पैकिंग भी हो गई है और मेरे साथ एक और भाईया है वह भी मैसागर गुजरात से हूँ ठीक है तो अभी हम जा रहे है सामराजी मंद अब चार्च में रुखा है अन्शेत्र यहां पर कोई भी रुख सकता है खाना पीना सब कुछ मुक्त है जैसे यात्री के लिए ठीक है तो बाकि अभी हम नास्ता कर रहे है वह भी चाई और पोहई है गर्मा गरम चलो कर लेते हैं चाई बोवा करके मलब नास्ता करके फिर य हारे तो चलो हर हार महादेव हैं इस इस तामला जी मंदर का मैंग्हेट है और हमारी सेक्ल यहां पर पार्क कर दी हमने अब जा रहे मंदीर में दर्शन करने के लिए है नोब हैं सामल्या जी का मंदिय का अब जाते अ कर दो दो कर दो कि दो कर दो कर दो को दो तर भूब है अभी को हमको यहाँ पर साड़े दस बज गए है और हम पता नहीं यहाँ पर बैठने काई मन हो रहा था और दिखो पीछे मंदी है और चलो अब हम निकल लेते हैं चलो निकले आज तो हम इडर नाइट करनी है कल हम पहुचने वाले हैं कल पहुच जाएंगे हमारा फर्स्ट पढ़ाओ अंबाजी और यहाँ से देखो फांबाजी 116 किलोमीटर की दूरी पे है अबाजी तो आज हम रुकेंगे शायाद इडर के आसपास रुकेंगे यहाँ से डर है 46 किलोमीटर चलो यहाँ ब्रीज अब बढ़ते आगे की और अगे चलो है देखो हाईवे है किसके पास में वाकिए हमारा गोध्रा यहाँ से देखो 120 किलो मीटर की दूरी पे है तिया पर आभी कचोर्या खा रहे है जो प्लेट चास्नी 500 मीटर का ट्रेक था जो ढलान है वो है बीलोडा चोकडी आगे आने वाला है बीलोडा सिटी आने वाली है और करीबन 500 मीटर जितना हमने साइकल प्यादल ही चलाई है बहुत पकए और यह जो चड़ा है इसके आज पास इस कॉनर पर और इस कॉनर पर जो गाई बेस होते हैं वो मरे हुए पड़े हैं बहुत ज्यादा बद्बु आ रही थी बहुत ज्यादा कर भी क्या सकते थे हम आ गए अब थोड़ा उतार आएगा तो जैसा सुकुन जैसा पाप्त होगा हवा भी बहुत तेज आ रही है अब निकले है तो थोड़ी मुष्टेले भी जेलनी पड़ेगी चालो अमेशन है तो यार अभी हम है ना इडर पौकने वाले है और यहाँ से इडर जो सीटी है ना वो साथ किलोमेटर दूर है और मेरे प आखा और है यहाँ पर को खाल लेकिन माना कर दिया तो यह आपर भी हम Hilmi आपर है वह खो क्यारत है की तो हम अने के घर चलते हैं कि चलो अभी हम आ गए हैं उन पईया के घर पर जो हमने उनको बुलाया था वाकि देखो यह उनका गाउ है और हमारी साइकल हमने यहां पर पार्क कर दी देखो ठीक है और अभी हम अच्छे सनाएंगे फिर खाना भी अंदर बन रहा है तो हम अंदर का भी सिंग बिका देते ह अब अच्छे से नहाते है फिर खाना खाएंगे और सो जाएंगे वाके कल हम करेंगे खेड ब्रह्मा के दर्शन और में हम मतलब आइक करते हैं कि हमक्ल अंबाजी पहुंच जाएंगे में अमबाजी ज हमारा कपड़े भी दो दिये हैं कि साइकल रही और अभी हम खाना खा रहे हैं बाकि हमारा बीस्तरा पूटला सब कुछ यहाँ पर पड़ा है देखो और यहाँ पर खाना भी तैयार हो गया है चलो खा लेते हैं और खाने में भी देखो यह रोटी और डूड़े बटाकन शाक और बाबागने डाल से तचाला खाए हाँ तचाला यमी नहीं है कि आई चलो अभी का टाइम देखो कंप्लेटली दस बच कर 41 मेट हो गई है और अरितन भाई तो हो गए हम भी सुझाते हैं कि अभी व्लोग मेर अब एड़ पर आहे तीक है जब में पर सुझाता हूं बागे हम आज ऐसी जगह पर सुने वाले और देखो इतने प्यारी हवा रही है वह भी नेचुरल देखो ऐसे आप एदेखो सामने खेतर है और सब लोग हम यहाँ पर सुझाते बहुत ज्यादा ही आपर देखो एक द बूलते हैं अपनी यात्रा डे 5 यानि 5 दे 5 में तीक है तो टेक क्या हर हर मारे विटनाइट